संजे लीला भनसाली की विवादित फिल्म पदमावत की बॉक्स ओफिस पर सुरुवात अच्छी रही है सूत्रो ने बताया की 24 जनवरी को देजभर में चुनिंदा इस्थानों पर भुकतान के बाद प्रिव्यू से 5 करोड रुपे की कमाई हुई वही रिलीज के पहले दिन कल फिल्म ने 19 करोड रुपे का कारोबार किया ये आकड़े ऐसे समय में आये हैं जब देश के 75 प्रतिसत मल्टिप्लेक्स मालिकों का प्रतिनिधित्व करने वाले मल्टिप्लेक्स एसोसियेशन ओफ इंडिया ने राजस्थान, गुजरात, मद्र प्रदेश और गोवा में फिल्म के प्रदर्शन से इंकार कर दिया